Tata Motors ने अपनी पंच को इंडियन मार्केट में रिवील कर दिया है। गिनती के दिनों में इस गाड़ी को इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया जाएगा और इसी के थ्रू Tata मोटर्स को बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिलने वाली है, क्योंकि दोस्तों अभी हाल ही में इसका क्रैश टेस्ट रेटिंग आ चुका है और जो कि है फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग। तो आप सोच सकते हैं कि इतने प्राइस रेंज में आने वाली गाड़ी के अंदर आपको अच्छी खासी सेफ्टी मिल जाती है। इसी के साथ दोस्तों ये गाड़ी अपने सेगमेंट में आने वाली दूसरी गाड़ियों के हिसाब से अच्छा खासा पैकेज प्रोवाइड करवाती है। वहाँ पे आपको कंपटीशन देखने को मिल जाएगा स्विफ्ट के साथ। तो दोस्तों स्विफ्ट का जो बेस वेरिएंट है और tata Punch का जो बेस वेरिएंट है वो एक ही साथ एक ही कीमत का हो सकता है कि tata Punch की कीमत तकरीबन साढ़े पाँच से छः लाख रुपए तक जाए ऑन रोड। तो दोस्तों इसी के साथ इसका कंपटीशन अच्छा खासा स्विफ्ट के साथ होने वाला है, क्योंकि प्राइस रेंज की अगर बात करें तो कंपटीशन हो सकता है, लेकिन अगर बिल्ड क्वालिटी के मामले में देखें तो स्विफ्ट तो कुछ है ही नहीं, इसके आसपास भी नहीं है। और दूसरी गाड़ियों के हिसाब से अगर कंपेयर करने जाएँ तो इसके अंदर इंजन भी आपको अच्छा खासा मिल जाता है, जो कि इम्प्रोवाइज़ किया है Tata मोटर्स ने। और इसके अंदर आपको अच्छी खासी माइलेज और इस इम्प्रोवाइज्ड इंजन के अंदर आपको अच्छा खासा पावर देखने को मिल जाएगा, अच्छी खासी आपको इस गाड़ी के अंदर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। ट्रांसमिशन की अगर बात करें तो दोस्तों इसमें आपको manual के साथ साथ ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन है, तो आपको बेस वेरिएंट के अलावा सभी वेरिएंट्स में AUTOMATIC TRANSMISSION देखने को मिल जाएगा और बेस वेरिएंट के अंदर आपको सिर्फ manual देखने को मिलेगा। अगर बात करें इसके चार वेरिएंट्स की, टोटल चार वेरिएंट्स है, उसमें से बेस वेरिएंट को कहा गया है PURE, उसके बाद जो सेकंड बेस वेरिएंट है वो है ADVENTURE, उसके बाद सेकंड टॉप वेरिएंट अगर कहें और तीसरा वेरिएंट कहें तो ACCOMPLISHED, और चौथा जो कि सबसे टॉप टॉपेस्ट वेरिएंट है वो है CREATIVE। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको चारों के चारों वेरिएंट्स में से कौन सा वेरिएंट आपको वैल्यू फॉर मनी रहेगा इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाले वीडियोस को देखने के लिए सबसे पहले अपडेट के लिए आप बेल आइकन को प्रेस कीजिए और ऑल पे सेट कर दीजिए। वेरिएंट की बात करें तो उसका नाम है PURE और इसके अंदर आपको सिर्फ manual transmission देखने को मिलेगा, यहाँ पे कोई भी ऑटोमेटिक का ऑप्शन नहीं है। इसमें आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम भी नहीं मिलेगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको आफ्टर मार्केट लगवाना पड़ेगा या फिर आप Tata मोटर्स के ऑथोराइज्ड एसेसरीज में से उसे इंक्लूड करवा सकते हैं। इसी के साथ की फीचर्स की बात करें तो आपको इसमें सेंट्रल लॉकिंग मिलेगा विद रिमोट की, और इसी के साथ idle start stop technology, front power windows, tilt steering 90 degree, wide door opening, rear flat floor मिलेगा, LED indicator, body colour bumper, basic cladding मिलेगी इसमें और 15 इंच के सिंपल से व्हील्स आपको देखने को मिलेंगे इसमें। ड्राइविंग मोड की अगर बात करें तो इसके अंदर ड्राइविंग मोड दो दिए हुए हैं, पहला मोड है इको मोड एंड दूसरा है सिटी मोड। इसी के साथ कुछ सेफ्टी फीचर्स की बात कर लेते हैं तो सेफ्टी फीचर्स में आपको ABS मिल जाएगा, यानी कि एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम। इसी के साथ आपको ड्यूल एयरबैग्स मिल जाएंगे इस गाड़ी के अंदर, EBD electronic brake distribution technology इसमें मिल जाएगी आपको। इसी के साथ कॉर्नर स्टेबिलिटी कंट्रोल और ब्रेक स्वे कंट्रोल आपको मिल जाएगा, जो कि इंडस्ट्री फर्स्ट फीचर है, नया फीचर है, ये ऐड किया गया है Tata मोटर्स के थ्रू। तो दोस्तों अगर सेकंड बेस वेरिएंट की हम लोग बात करें तो इसे नाम दिया गया है ADVENTURE। इसके अंदर आपको बेस वेरिएंट के अलावा भी कुछ फीचर्स देखने को मिल जाते हैं और दोस्तों इसके अंदर ट्रांसमिशन आपको ऑटोमेटिक भी मिल जाएगा, जबकि वहाँ पर बेस वेरिएंट में सिर्फ हमें manual transmission देखने को मिलता था। यहाँ पे बेस वेरिएंट के अलावा आपको कुछ फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि आपको चार इंच का फ्लोटिंग डिस्प्ले मिल जाता है, इंफोटेनमेंट सिस्टम के अंदर चार स्पीकर्स मिल जाते हैं, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, यूएसबी चार्जिंग पोर्ट यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इसी के साथ ORVM electrically adjustable होंगे यहाँ पे और ORVM बॉडी कलर्ड रहेंगे। इसी के साथ चारों चारों के चारों आपको पावर विंडोज़ देखने को मिल जाते हैं। फॉलो मी हेडलैम्प्स जैसे फीचर्स आपको इस वेरिएंट में देखने को मिलेगा। इसी के साथ दोस्तों anti glare IRVM, central remote locking system आपको देखने को मिलेगा, फ्लिप की के साथ होगा। इसी के साथ फुल व्हील कवर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये है ADVENTURE वेरिएंट के बारे में। नेक्स्ट वेरिएंट की अगर बात करें तो वो है Accomplished। तो दोस्तों जो Accomplished वेरिएंट है उसके अंदर, उससे हम लोग सेकंड टॉप वेरिएंट कहेंगे। उसके अंदर आपको ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आपको ADVENTURE में मिल रहा था। तो यहाँ पे तीनों वेरिएंट में आपको ऑटोमेटिक मिलेगा। तो सेकंड बेस वेरिएंट के अलावा इसमें कौन-कौन से फीचर्स आपको मिल जाते हैं देखते हैं। तो सेवन इंच का फ्लोटिंग डेस्कटॉप स्क्रीन आपको इसमें देखने को मिल जाएगी, जो कि एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले के फीचर्स के साथ आती है। और इसी के साथ चार स्पीकर के साथ साथ आपको दो ट्विटर्स भी इसमें देखने को मिल जाएंगे Accomplished वेरिएंट के अंदर। और reverse parking camera, LED tail lamps, front fog lamps, fifteen inch के हाइपर स्टाइलिश व्हील आपको देखने को मिल जाएंगे इसके अंदर, जो कि एलॉय व्हील बिल्कुल भी नहीं है, हाइपर स्टाइलिश व्हील है, बेसिक से व्हील आपको यहाँ पे मिलेंगे। और इसी के साथ push, push start stop button यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। One touch driver door window आपको यहाँ पे मिल जाएगी फीचर्स में। क्रूज कंट्रोल के फीचर आपको मिल जाएंगे। इसी के साथ साथ ड्राइवर सीट हाइट एडजस्टमेंट वाला फीचर नया ऐड किया गया है इसके अंदर, तो यहाँ पे इस वेरिएंट के अंदर आपको वो फीचर मिलेगा। ट्रैक्शन प्रो कंट्रोल फीचर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, वो सिर्फ ऑटोमेटिक वेरिएंट के अंदर मिलेगा, जो कि एक ऑफ रोड फीचर है इस गाड़ी के अंदर। अगर हम बात करें टॉप वेरिएंट की तो वो है Creative। Creative के अंदर आपको सेकंड टॉप वेरिएंट के सभी फीचर मिलेंगे। इसी के साथ साथ आपको और भी कुछ फीचर्स मिलेंगे जो कि बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी फीचर्स हैं। और ये यहाँ पे आपको मिलते हैं प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स, सिक्सटीन इंच के डायमंड कट एलॉय व्हील्स आपको मिल जाते हैं टॉप वेरिएंट के अंदर। इसी के साथ साथ आपको रूफ रेल्स मिल जाती है, सेवन इंच की टीएफटी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी यहाँ पे ऐड की हुई है। Automatic headlamp, rain sensing wipers यहाँ पे ऐड किए हुए हैं। इसी के साथ साथ आपको ऑटो फोल्डिंग ओआरवीएम भी मिल जाते हैं। फुली ऑटोमेटिक टेम्परेचर कंट्रोल यहाँ पे आपको मिल जाता है कूल्ड ग्लव बॉक्स के साथ। और इसी के साथ साथ रियर वाइपर एंड वॉशर भी यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। रियर में आपको डिफोगर मिल जाएगा। इसी के साथ साथ पडल लैम्प भी आपको इसमें ऐड किया गया है। साथ साथ रियर सीट आर्मरेस्ट भी आपको इसमें मिल जाएगा, जो कि एक वैल्यू फॉर मनी फीचर लगता है। लेदर वेब आपको स्टीयरिंग व्हील और गियर नॉब भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है टॉप वेरिएंट के अंदर। और अगर बात करें इस गाड़ी के वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट की, तो इसमें आपको सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट रहेगा ADVENTURE वेरिएंट, जिसमें आपको ज़रूरत से ज़्यादा फीचर्स वाले सभी आपको यहाँ पे की फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि वैल्यू फॉर मनी है और आपको ये वेरिएंट कंसिडर करना चाहिए अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो। और अगर आप बेस वेरिएंट, आपका बजट इतना नहीं है तो आप बेस वेरिएंट की ओर जा सकते हैं। और इसके साथ साथ आपको कस्टमाइजेबल पैकेज भी मिलते हैं tata मोटर्स की तरफ से, तो आप उसमें ऐड करवा सकते हैं, जैसे कि रियर पावर विंडोज़ जैसे फीचर्स आप ऐड करवा सकते हैं। दोस्तों tata मोटर्स ने जो Punch डिज़ाइन की है उसको तकरीबन डेढ़ सौ टेस्ट यूनिट्स को टेस्ट किया है पूरे इंडिया के अंदर, और उन सभी यूनिट्स ने लगभग एक डेढ़ साल तक पूरा टेस्टिंग किया और बीस लाख किलोमीटर कवर किया है। मतलब बहुत एक्सट्रीम लेवल पर इस गाड़ी का टेस्टिंग किया गया है। इसी के साथ साथ दोस्तों tata क्लेम करता है कि इसमें forty percent high strength steel का यूज़ किया गया है इस गाड़ी को मैन्युफैक्चर करने में। इसके साथ साथ दोस्तों सभी वेरिएंट्स के अंदर आपको फ्री में एक टायर पंचर रिपेयर किट भी मिल जाती है इस गाड़ी के अंदर। और कलर ऑप्शंस की बात करें तो इसमें आपको सेवन कलर ऑप्शन मिल जाते हैं। बेस वेरिएंट में आपको वाइट, ग्रे और ADVENTURE वेरिएंट के अंदर आपको वाइट, रेड, ग्रे और मिस्ट का ऑप्शन दिया गया है। इसी के साथ साथ सेकंड टॉप वेरिएंट की बात करें Accomplished की, तो उसके अंदर आपको ब्रॉन्ज कलर देखने को मिल जाता है।
और Creative वेरिएंट की अगर बात करें तो Creative वेरिएंट में आपको सभी सभी कलर्स के साथ साथ आपको ब्रॉन्ज कलर भी देखने को मिल जाता है। तो ये थे कलर ऑप्शन इस गाड़ी के अंदर। अगर बात करें इंजन ऑप्शन की तो आपको इंजन इसमें 1.2 litre Revotron three cylinder petrol engine आपको देखने को मिलता है, जो कि 86 पीएस की पावर जनरेट करता है और one one hundred thirteen newton metre का टॉर्क जनरेट करता है। 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क ये इंजन प्रोड्यूस करके देता है। यहाँ यहाँ पर आपको अच्छा खासा पावर देखने को मिल जाएगा और अच्छा खासा आपको माइलेज देखने को मिल जाएगा। TRANSMISSION में आपको ऑटोमेटिक और manual दोनों का ऑप्शन है। अगर बूट स्पेस की बात करें तो आपको इस गाड़ी के अंदर 366 लीटर का बूट स्पेस मिलेगा। ग्राउंड क्लियरेंस आपको 187 न्यूटन मीटर का मिलेगा। ये गाड़ी हल्की फुल्की ऑफ रोडिंग भी कर लेती है, क्योंकि इसका अप्रोच एंगल यहाँ पे आपको 20.3 डिग्री का देखने को मिल जाएगा। डिपार्चर एंगल इसका 37.6 डिग्री है। रैंप पावर रैंप ओवर एंगल इसका लगभग 22.2 डिग्री है, जो कि आपको अच्छा खासा ऑफ रोडिंग करा देगा। साथ ही साथ मैंने बात की ऑफ रोडिंग फीचर की, तो वो आपको AUTOMATIC TRANSMISSION के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि है ट्रैक्शन प्रो फीचर, और ये फीचर आपको हल्की फुल्की ऑफ रोडिंग में हेल्प करेगा। इसके साथ साथ ये ये फीचर आपको एक फ्रंट व्हील ड्राइव गाड़ी के अंदर मिल रहा है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। और दूसरी हैचबैक से कंपेयर करें तो ये गाड़ी अच्छा खासा ऑफ रोडिंग कर लेगी। मतलब if you are going to buy a hatchback, so आप इस गाड़ी की ओर ज़रूर देख सकते हैं, क्योंकि बेस वेरिएंट के अंदर भी आपको ऐसा पैकेज मिल रहा है जिससे कि आप इस गाड़ी को एक टॉप टॉप एंड वेरिएंट के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस कर देना नेक्स्ट वीडियोज़ देखने के लिए। Thank you very much.